टो आज हम बात करेंगे photoelectric sensor के बारे में तो यह बेसिकलिए ओमराण का sensor है ओमराण का sensor model E3 JK R4 M1 model series का sensor है तो यह बिसिकलिए है 선생님, और इसको diffuse type sensor भी गह सकते हैं जिसमें transmit receiver एक ही में है पहले इसकी वायर कते यह जिकान के connecting wires को समझते हैं, connection wires को समझते हैं, इसमें basically 5 wires हैं, इसमें 2 wires है supply की और 3 wires है इसकी output pins, अब इस sensor में एक interesting चीज यह है, इसमें एक inbuilt relay है, inbuilt relay as in जो output जो wire बनेगी, उसमें एक wire तो common है, और यहां पे यह जो wire, यह relay की तरह काम करेगी, relay की output pins होते है, यह NONC, contact, वैसी यह उसकी तरह काम करेगी, जब target इसके सामने आ जाएगा, यह इसके आग एक red color की film लगाए भी है, और यह कह सकते है red, इसलिए अगर मान लो shiny object है, तो उसके कम से कम light reflect होए, उस object से, तो यह film लगाते है, red यह थोड़ी darker, light कम से कम receiver पर आए यहां पर, और यह reflector, reflector में basically कई सारे prism होते हैं, इसका मैं बाद में application समझाऊंग, कि reflector क्यों लगाते हैं, अब इसके, इसमें यह देख लेते हैं, कि, इसमें specification क्या कहा दीवी हमें, अब हम देख सकते हैं, इसमें 5 वायर जो दीवी है, पहली दो ने लिखा हुए, 12V to 24V VDC, और 24V to 240V VAC, इसका मतलब यह sensor की supply points है, जो blue और red है, हम इसको दोनों supply से operate कर सकते हैं, DC से भी operate कर सकते हैं, और AC से भी operate कर सकते हैं, जब supply देंगे, और जब कोई object आएगा, तो बस अंदर relay का contact complete हो जाएगा, उसकी एक wire यह common समझ दो, और यहाँ पर directly, यह NC हो गई wire, जो directly already connected है, और यह वाला जो contact हो गई, यह N वाला हो गया, तो बिल्कुल relay की तरह है, अंदर relay की जब हम on करेंगे, तो relay की आवाज भी आएगी इसमें, ठीक है, अब यहाँ पर एक sensing port भी दिया हो है, जिसमें हम sensing adjustment भी कर सकते हैं, कम से कम sensing range, यहाँ पर एक port है जो हम page cut से कम जादा कर सकते हैं, और maximum sensing range के लिए इतनी, तो यहाँ पर मैंने इसको अभी supply points दिया है, उसके red और blue wire पर connection किया है, और मैं हाँ पर DC supply दे रहा हूँ, around 20.9 DC supply मैंने इसको दिया है, और यह sensor on हो चुगा अभी, अभी मैंने इस sensor को DC supply दिया है, 21 volt DC, अब मैं sensor हूँ ना, दो mode देखता हूँ, इसको यूज करने के, पहला mode तो यह है, कि sensing range को मैं थोड़ा बढ़ा दू यहाँ पर, यह इसको sensing range है, इसकी, around 20-30 mm होईगी sensing range इसकी, 40 mm, दूसरा mode है, इसको यूज करते वक्त, अब देखना हूँ, इसको यूज क करते वक्त, sensing range रखनी है, वो कम से कम minimum की तरफ रखनी है, उसका reason बताऊँगा क्यू minimum की तरफ रखनी है, देखो मैं हाथों से कर रहा हूँ, तो sense नहीं करेगा उसको वहाँ पर, अब मैंने जैसी reflector लगाया, यह उसको sense कर लिया, अब 20 से अगर कोई भी object पास होएगा, तो यह देखिए, यह reflector को अगर मैं हटा दूँगा, तो मेरे हाथ को, उसकी sensing range, यहाँ पर गई, sense नहीं कर रहा हो, यहाँ पर, sense नहीं कर रहा था हो, यहाँ पर, यह reflector जैसी यहाँ पर लगाया, तो अब इसका benefit यह हुआ, अगर कोई भी object इसके beat से पास करेगा, यह उसको महाँ पर sense कर लेगा, यहाँ पर, अब देखिए, अगर मैं यहाँ पर इसकी sensing range में यहाँ पर बढ़ाऊंगा, तो खुद की अगर sensor की range, अगर खुद की अगर यहाँ तक आती है, तो अगर कोई object इसके बीच में आएगा, वो इसको already sense कर रहा होगा, reflector का तो कोई काम आया ही नहीं, reflector हमने यहाँ पर इसके लगाया, ताकि जो sensing range हो जाद हो जाए, अभी यहाँ पर इसकी जो actual sensing range इसके और इसके बीच में distance जो अभी possible है, वो about 4 meter का है, sensor की खुद की sensing range 300 mm तक है, तो अगर object, अगर 300 mm, कि अगर मैं इसको maximum sensing range पर कर दूँ, मैंने इसको maximum sensing range पर कर दिया, तो अगर कोई object आयेगा इसके, तो वो इसकी sensing range में आ रहा है, reflector का तो काम ही नहीं हुआ, वो actual में, वो उस object को ही sense कर रहा हो यहाँ पर, वो उस object को ही sense कर रहा है, मैं उल्टा, मैंने इतनी वाली wall को sense कर रहा है वो, यहाँ पर, तो obstruction तो कुछ हो आई नहीं हाँ पर, इसको यह कह सकते हैं, यह जो range जो इसकी बनती है, यह जो इसकी range है, हाँ पर, जब using reflector हम use करते हैं, हमें उसको minimum पर set करने है, minimum sensing range पर, नहीं तो वो consider करेंगे, वो blind range हो उसकी, कि sensor महाँ पर कोई sense नहीं कर रहा, और चैसी sensor sense करेगा, output बिल्कुल relay की points की तरह है, NONC का contact बनता है, यह यह पूरे sensor में, देख रहे हैं, ठीक है, so I'll try to upload more and more videos regarding these sensor series, चाहे हो photoelectric sensor हो, चाहे हो inductive sensor हो, या दुनिया में कोई भी sensor हो, मैं कुछ करूँ हो, उसका application, उसको use ही कैसे करते हैं, या फिर क करते हैं, जो implication आती है, या फिर जो problems आती है, वो discuss out upon through my videos, and please share, share among engineers,